Welcome in RSK Maths Monitor chapter हमारा seventh triangles exercise 7.4 sum number fifth करेंगे आज। इन फिगर हमारे पास गिवन फिगर है पी आर, हमारे पास जो पी आर है ग्रेटर देन है किससे, पी क्यू से, and P S bisect Q P R को इस एंगल को बाइसेक्ट करती है समान इक्वल पार्ट्स में, यानी दो एंगल बनते इक्वल बनते। प्रूव दैट हमने प्रूव करना जो P S R, P S R ये वाला एंगल हमने ग्रेटर शो करना है पी एस क्यू इस एंगल से। सबसे पहले हमारे पास जो गिवन है वो हम राइट करेंगे। गिवन क्या है हमारे पास, जो पी आर ग्रेटर है पी क्यू से। अगर पी आर ग्रेटर है तो इसके सामने वाला एंगल बड़ा होगा, यानी जो एंगल वन है वो ग्रेटर होगा। हम इसके अंदर नेमिंग कर लेते हैं एंगल टू से, यानी पी क्यू के सामने हमारे पास ये एंगल है तो ये छोटा होगा, छोटी साइड के सामने वाला एंगल छोटा। अब यहाँ से हमारे पास फर्स्ट पॉइंट, दूसरा पॉइंट है पी एस बाइसेक्ट, जो पी एस है बाइसेक्ट करता है, बाइसेक्ट किसको, क्यू पी आर, इस एंगल को बाइसेक्ट करता है। यानी यहाँ पे जो दो एंगल बनते एंगल थ्री और एंगल फोर, दोनों के दोनों हमारे पास क्या होंगे, angle three equal to angle four, ये दोनों के दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। ये हमारी अकॉर्डिंग टू गिवन हमारे पास स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग क्वेश्चन बन जाता है। उसके बाद हम जब प्रूव करेंगे, हमने प्रूव क्या करना है, P S R, P S R यानी जो ये वाला एंगल है अब फाइव और ये एंगल हम सिक्स शो कर लेते हैं। जो पी एस आर ये वाला एंगल, जो एंगल यानी angle P S R greater show करना हमने पी एस क्यू से। पी एस आर हमारे पास इसकी नेमिंग क्या है, एंगल जो फाइव है वो ग्रेटर शो करेंगे हम एंगल सिक्स से, ये हमने शो करना है। अब जो अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट हमने अपनी फिगर में मेंशन किया उसी अकॉर्डिंग क्वेश्चन को हम शो करेंगे। अब सॉल्यूशन में हम राइट करेंगे, सॉरी प्रूफ में, प्रूफ में राइट करेंगे। इसके अंदर टू Triangles बनी है, वन ट्रायंगल सेकंड Triangles. अब Triangles के एंगल्स का मेंशन है तो सम ऑफ द एंगल्स लेंगे हमारे पास। In triangle P Q S, P Q S के अंदर हमारे पास क्या, जो एंगल वन प्लस में एंगल थ्री प्लस में एंगल सिक्स, ये वाला तीनों के तीनों एंगल्स का सम हमारे पास क्या हुआ, वन एटी डिग्री। अब हमारे पास ये पॉइंट हो गया हमारे पास थर्ड, और इन ट्रायंगल सेकंड ट्रायंगल हमारे P, P R S, P R S, इसके अंदर हमारे पास तीन ट्रायंगल एंगल्स बनते हैं, एंगल टू प्लस में एंगल फोर प्लस में एंगल फाइव, ये तीनों मिलाकर भी हमारे पास हो गया वन एटी डिग्री। ये हमारे पास फोर्थ पॉइंट हो जाता है।
अब हमारे पास दोनों की दोनों हमारे पास पेयर क्या है, 180 के इक्वल है। ये एंगल 3 और एंगल 4 ये तो दोनों इक्वल हैं यहाँ से। अब इसमें से हमारे पास एंगल 6 की वैल्यू क्या होगी, 180 में से ये दोनों एंगल लेस होंगे। अब ये तो इक्वल है, यहाँ भी यानी अगर ये मान लो हमारे पास 70 डिग्री है तो इधर भी 70 माइनस होगा, इसमें भी 70 माइनस, दोनों साइड इक्वलिटी माइनस होगा। अब जो गिवन है, गिवन में हमारे पास क्या है, जो एंगल 3, एंगल 1 प्लस में 3 की वैल्यू हमारे पास क्या है 4, एंगल 4 प्लस में एंगल 6 is equal to 180, और यहाँ से एंगल 2 प्लस में एंगल 4 प्लस में एंगल 5, ये 180 हमारे पास जो फिफ्थ फोर्थ पॉइंट था, ये हमारे पास फिफ्थ पॉइंट। अब इसमें से हमारे पास जो एंगल 6 की वैल्यू क्या होगी, 180 में से माइनस करेंगे हम एंगल 1 और माइनस एंगल 4, ओके। और एंगल 5 की वैल्यू हमारे पास क्या होगी, 180 में से हम माइनस करेंगे एंगल 2 और एंगल 4। अब ये तो दोनों में 180 में से इक्वली कट होगा। अब इसमें से अगर 180 में से हमारे पास एंगल 1, एंगल 1 हमारे पास क्या है, और एंड जो एंगल 1 है वो ग्रेटर है एंगल 2 से। अब हम इसको लिखेंगे बाय कंपैरिजन, बाय या कंपेयरिंग, कंपेयर करेंगे हम तीनों पॉइंट्स को। ये हमारे पास फोर्थ, फिफ्थ, फोर्थ और हमारे पास जो सेकंड पॉइंट है, second first, by comparing all points, सभी पॉइंट्स को कंपेयर करके अगर हम 180 में से 180 के बाद 4 लेस करने के बाद जो क्वांटिटी बचती है उसमें से हम अग-, अगर बग-, बड़ा एंगल माइनस करते हैं तो हमारे पास उसका पेयर छोटा बचेगा, यानी वन, एंगल 1 का पेयर हमारे पास क्या है 6, यानी जो एंगल 6 है वो छोटा होगा। बड़े एंगल का पेयर हमेशा छोटा बचता है। एंगल 2 छोटा है तो इसका जो पेयर है हमारे पास वो क्या बचेगा, वो बिग बचेगा। तो एंगल 5 हमारे पास बिग होगा। यही हमने शो करना था कि जो एंगल 5 है वो ग्रेटर होगा एंगल 6 से। तो that's prove, ये हमने प्रूव करना था। This is question number 5। अब हम क्वेश्चन नंबर 6 में देखेंगे, show that all line segments drawn from a given point से not on it the perpendicular the line segment is the shortest. यानी किसी एक पॉइंट से किसी ट्रायंगल के ऊपर, सबसे पहले हम लाइन के ऊपर, अगर एक पॉइंट से किसी लाइन पर हम परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं या दूसरी लाइन हम ड्रॉ करते हैं, ये ऐसे हम कोई भी अदर लाइन इसमें ड्रॉ कर सकते हैं, ऐसे हम कोई भी, यानी एक पॉइंट से हम जितनी भी लाइन ड्रॉ करेंगे हमने शो करना है कि जो ये लाइन है यानी जो परपेंडिकुलर लाइन है वो हमारी छोटी साइड होगी। अब इसमें देखो जब परपेंडिकुलर है, ये हमारे पास ए बी सी हम ये लेते हैं, एक परपेंडिकुलर लेते हैं, उसमें हमारे पास ये सी वन और सी टू। अब सॉल्यूशन में हम राइट करेंगे, गिवन तो हमारे पास क्या है, गिवन है कि जो ए बी है वो परपेंडिकुलर है हमारे पास किसके ऊपर, जो हमारे पास बी सी के ऊपर, यानी एक परपेंडिकुलर लाइन है। अब हमने शो क्या करना है, शो क्या करना है कि जो हमारे पास ए बी है, A B is shortest side, छोटी साइड होगी हमारे पास सामने वाली साइड से। अब प्रूफ में हम क्या राइट करेंगे, प्रूफ में हमारे पास जब एक एंगल बी हमारे पास ये राइट एंगल है तो बी के ऊपर 90 डिग्री है, तो एंगल बी हमारे पास, सो बी हमारे पास क्या है 90 डिग्री का। अब एक Triangles के इन ट्रायंगल ए बी सी, पूरी ट्रायंगल के अंदर देखते हैं कि जो एंगल हमारे पास ए, एंगल हमारे पास बी और एंगल हमारे पास सी, तीनों मिलाकर हमारे पास क्या होंगे 180 डिग्री। अब जो एंगल बी की वैल्यू हमारे पास ऑलरेडी गिवन है कि वो 90 डिग्री का, तो एंगल ए प्लस में एंगल सी ये 90 डिग्री है, लेफ्ट से राइट लेगा तो माइनस का 90 हो जाएगा, रिमेनिंग हमारे पास 90 है, यानी जो एंगल ए प्लस में एंगल सी दोनों मिलाकर 90 बनेंगे, यानी दोनों हमारे पास किसके इक्वल होंगे, एंगल ए प्लस में एंगल सी, दोनों के दोनों हमारे पास एंगल बी के इक्वल होंगे। अब ये दोनों एंगल मिलाकर एंगल बी को कंपेयर करते हैं, यानी इसके इक्वलिटी होल्ड करते हैं। It means ये दोनों मिलकर एक के इक्वल होते हैं, तो दोनों के दोनों इससे छोटे मिलेंगे, 90 से कम मिलेंगे। तो this implies हमारे पास जो एंगल ए है वो लेस होगा एंगल बी से, और जो एंगल सी है वो भी लेस होगा एंगल बी से। दोनों के दोनों एंगल लेस होंगे तभी मिलकर 90 तक पहुंचेंगे। अब हमारे पास क्वेश्चन में ट्रायंगल में अगर हमारे पास एंगल ए लेस है तो उसके सामने वाली साइड लेस होगी, और एंगल सी लेस है, एंगल सी लेस है तो उसके सामने वाली साइड कौन सी हमारे पास ए बी, तो ए बी हमारे पास लेस होगी ए सी से, क्योंकि बी के सामने साइड हमारे पास क्या है ए सी से। यहाँ से हमारे पास अब now same हमारे पास now in triangle A B C one से, ए बी सी वन में भी हमारे पास है एंगल ए प्लस में एंगल ट्रायंगल एंगल बी और एंगल सी वन सभी के सभी मिलाकर 180। यहाँ से जो बी है वो 90, एंगल ए प्लस में angle C one equal to 180 minus में 90, यानी एंगल ए प्लस में एंगल सी वन वो भी हमारे पास क्या होगा 90 डिग्री, और 90 किसकी वैल्यू है एंगल बी की, तो एंगल बी के इक्वल होगा। अब सेम प्रूफ, यानी हम किसी भी तरह से प्रूफ करते हैं तो जो एंगल बी है किसी ट्रायंगल में राइट एंगल में हमेशा जो राइट ट्रायंगल एंगल होता है वो सबसे बड़ा एंगल होता है। अब सबसे बड़ा तो this implies हमारे पास जो एंगल ए है वो भी लेस होगा एंगल बी वन बी से, और एंगल सी वन है वो भी लेस होगा हमारे पास एंगल बी से, यानी बी से। अब सी वन लेस है तो उसके सामने वाली साइड क्या बनती है ए बी, इसमें भी हमारे पास जो ए बी लेस होगी इसमें ए सी वन से, यानी हर तरह से हम किसी भी तरह से अपनी किसी एक पॉइंट से अगर बार बार हम कितनी भी लाइन ड्रॉ करें तो जो ए बी है क्या वो सबसे शॉर्टेस्ट साइड होगी, छोटी साइड होगी। That's proof हमने That's prove, यही हमने प्रूफ करना था कि एक पॉइंट से हमारे कोई भी हम लाइन ड्रॉ करते हैं, ट्रायंगल ड्रॉ करते हैं, तो जो ए बी हमारी परपेंडिकुलर है वो शॉर्टेस्ट साइड होगी। This is question number 6। Dear students, if you like our video then like and share the video and also subscribe the channel. Thank you.